हेलो ऑल, आज हम लोग देखेंगे Photoshop के अंदर कर्व कैसे यूज करेंगे। कर्व एक ऑप्शन बोल सकते हैं आप, या आप इसको एक टूल की जैसा देख सकते हैं। उसको यूज करके हम लोग कैसे एक फोटो को और अच्छा बना सकते हैं, या अगर अच्छे से कहें तो इसका Colour Correction में कर्व का यूज बहुत हम लोग देखते हैं। तो बेसिकली ये कर्व क्या होता है, कैसे ये कर्व काम करता है, तो ये हम लोग आज देखेंगे। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टूल है Photoshop के अंदर। Even it is very helpful in the VFX animation industry के अंदर। तो चलिए हम लोग आज देखेंगे कर्व का फंडा, कर्व का यूज कैसे करेंगे Colour Correction में, और ये भी हम लोग देखेंगे कि Colour Correction हम लोग क्यों करते हैं। देखिए, Colour Correction हम लोग करते हैं बहुत कुछ चीजों को ध्यान पे रखते हुए। अगर कोई फोटो के अंदर आप देख रहे हैं कि एक्सपोजर बहुत ज्यादा है, उसको ठीक करना है, वो भी एक Colour Correction हो गया। अगर फोटो के अंदर बहुत ज्यादा लाइट नहीं आया, मतलब, अ, अंडर एक्सपोज हो गया, डार्क हो गया, तो उसको भी एडजस्ट करना, ये भी Colour Correction हो गया है। अगर फोटो का पर्टिकुलरली कोई टी शर्ट हम लोग पहने हुए हैं, उसका कलर ब्लू है, उसको ग्रीन करना है या रेड करना है, तो वो भी एक तरफ Colour Correction कहलाता है। हम लोग को जो फोटो है उसमें थोड़ा सा जो डार्क एरियाज है उसको थोड़ा सा ब्राइट अप करना है, या जो ब्राइट एरिया है हल्का सा डार्क करना है, थोड़ा सा कलर हल्का सा चेंजेस वगैरह करना। तो देखिए ये सारे चीज Colour Correction के अंदर आता है। बहुत लोग Colour Correction कलर ग्रेडिंग को एक बोल देते हैं, तो बेसिकली कलर ग्रेडिंग अलग होता है, Colour Correction अलग होता है। हम लोग अभी जो देखने वाले हैं वो Colour Correction देखने वाले हैं, कलर ग्रेडिंग हम लोग बाद में देखेंगे। तो बहुत ही एडवांस एक सीरीज चल रहा है पूरे वीएफएक्स के ऊपर। तो अभी जो सीरीज चलेगा वो colour correction and colour grading के ऊपर चलेगा। हो सकता है इसमें चार पांच लगातार वीडियो आएगा, तो देखते रहिए और लगातार जुड़े रहिए हम लोगों के साथ विदाउट एनी डिले। चलिए Photoshop के अंदर एंट्री मारते हैं।
तो हम लोग क्या करेंगे, इसके अंदर अगर Colour Correction करना है तो हम लोगों को कर्व टूल कहाँ पे है ये जानना पड़ेगा। तो उसके लिए हम लोग लेयर को सिलेक्ट करते हैं, इमेज पे चलते हैं, एडजस्टमेंट पे चलते हैं, यहाँ पे कर्व टूल मिल जाता है जिसका शॉर्टकट होता है कंट्रोल एम। हम लोग अगर कर्व में क्लिक करेंगे तो ऐसे कुछ दिखने वाले हैं आपका कर्व टूल। चलिए हम लोग एक रफ सा, यहाँ पे मैं कुछ ऐसे चेंजेस नहीं कर रहा हूं, मैं क्या कर रहा हूं ना, मैं इसको साइड में रखता हूं एंड साइड में रख के मैं जस्ट कुछ रैंडम चेंजेस करने वाला हूं आपको दिखाने के लिए। देखिए ये एक लाइन होता है, मैं डिस्कस करने वाला हूं ये क्या है नहीं है। मैं जस्ट क्या कर रहा हूं, मैं यहाँ पे इसको क्लिक करके, जस्ट माउस से क्लिक करके, लेफ्ट क्लिक करके मैं इसको ऐसे इंक्रीज कर दिया, इसको ऐसे नीचे कर दिया, इसको ऐसे कर दिया, ऐसे। देखिए तो बेसिकली हुआ क्या, जैसे ही मैंने जो लाइन था उसको मैंने छेड़छाड़ कर दिया तो कलर इधर का उधर, उधर का इधर, मतलब ये पूरे के पूरे चेंज हो गया। तो चाहे ये आप इसको खराब बोल सकते हो, चाहे ये आपको अच्छा लग रहा हो, चाहे दोनों में से तो कोई होगा। ये मतलब ये जो चेंजेस किया, कुछ तो किया हम लोगों ने, चाहे खराब हो चाहे अच्छा हो, तो इसी को बोलते हैं बेसिकली Colour Correction. जो पहले था वो हम लोगों ने चेंज कर दिया, बट ऑब्वियसली ये खराब हुआ है। तो अब अगर हम लोग इसको ओके करते हैं तो आप एक चीज नोटिस कीजिए, इसी के ऊपर, मतलब इसी लेयर के ऊपर वो जो चेंजेस किया वो यहाँ पे ऐड हो गया, सेव हो गया। अगर अब इस फाइल को मैं सेव करके फिर से बोलूंगा कि जो मैंने चेंजेस किया वही इनपुट, वही सेटिंग्स मेरे को चाहिए, मैं नहीं कर सकता हूँ। क्यों? Because मैंने इसी लेयर के ऊपर तो किया, बट मैंने किया इमेज एडजस्टमेंट एंड कर्व इस ऑप्शन से, एडजस्टमेंट ऑप्शन से किया। ध्यान पे रखिए, एडजस्टमेंट ऑप्शंस में किया। नाउ मैं इसको कंट्रोल जेड कर देता हूं। अब हम लोग लेयर को सिलेक्ट करके नीचे एक आप गोला देख रहे हैं, यहाँ पे गोला होता है, इसको बोलते हैं एडजस्टमेंट लेयर। अगर हम लोग एडजस्टमेंट लेयर पे क्लिक करके फिर यहां से कर्व में क्लिक करेंगे तो आप देख पाएंगे यहाँ पे कर्व तो आया, उसके साथ साथ एक न्यू लेयर क्रिएट हो चुका है। मतलब अब मैं इसको थोड़ा बड़ा करता हूं, बड़ा करने के लिए आप नीचे यहाँ पे क्रॉस में आके थोड़ा इसको खींच के बड़ा कर देना। देखिए अगर मैं यहाँ पे कोई भी चेंजेस करूंगा, ऐसे करके, ऐसे करके, ऐसे करके, देखिए अगेन चेंजेस तो हुआ है। अब मैं इसको कट करूंगा, अब किसी ने आपको बोला कि भाई ये चेंज करके दिखाओ, ये अच्छा नहीं लग रहा है, या रीसेट करके दिखाओ, तो आप क्या कर सकते हैं? आप यहां से इसको ऑफ कर सकते हैं कि भाई देखो पहले जैसा हो गया, या अगर कोई चेंजेस करना है तो यहाँ पे जो आप गोला देख रहे हो इसको एडजस्टमेंट लेयर कहलाता है। एडजस्टमेंट लेयर, इसमें डबल क्लिक करेंगे एंड इसको रीसेट कर देंगे। तो भाई रीसेट करने के लिए यहाँ पे एक बटन दिया हुआ है, इसमें आप क्लिक कीजिए, रीसेट हो जाएगा। अगर चेंजेस करना है तो देखिए सेम सेटिंग मिला एंड आप इसको ऐसे करके इसको जैसे चाहिए आपको, आप इसको सेटिंग कर सकते हैं। देखिए एंड यहाँ पे फिर से कट कर दीजिए, सिंपल। मतलब अगर आपको सेटिंग देखना है बाद में, चेंजेस बाद में करना है, एडिट करना है, ऑब्वियसली एडजस्टमेंट लेयर सबसे सेफ तरीका है करने का। नहीं चाहिए आप सिलेक्ट करके डिलीट कर दीजिए, आपका लेयर सुरक्षित है। बट अगर आप यहां से इमेज में जाके एडजस्टमेंट पे जाके कर्व लेंगे या कोई भी इफेक्ट यहां से लेंगे, आप अगर देखेंगे ब्राइटनेस लेवल, एक्सपोजर से यहां तक जो भी है, सेम ऑप्शन आपको यहां पे भी मिल जाता है एडजस्टमेंट लेयर में। देखिए सेम ऑप्शंस है, आप आराम से देख लेना पॉज करके, ये सेम ऑप्शंस होता है। तो मैं जो प्रेफर करता हूं, आप इसके बजाय आप यहां पे जाके लीजिए एंड उसके बाद आप काम कीजिए। तो ये बेस्ट तरीका आ, माना जाता है। आ, आप इसको और एक तरीके से भी कर सकते हैं, इसको सिलेक्ट करके राइट क्लिक कीजिए and convert to smart object कर लीजिए इसको। तो जैसे आप कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट करेंगे तो ये स्मार्ट ऑब्जेक्ट में चला जाएगा। देन आप इमेज एडजस्टमेंट एंड कर्व में जाके इसका चेंजेस वगैरह कर सकते हैं। ओके कर लीजिए। देखिए तो इसके नीचे आपका यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन आ जाएगा। सी नाउ अब इसके ऊपर मैंने तो चेंजेस कर दिया, अब अगर इसके ऊपर देखना है क्या चेंजेस किया तो नीचे देखिए कर्व करके एक आंख का साइन लगा दिया, तो इसके ऊपर आप डबल क्लिक करिएगा तो सेम साइन मिलेगा। देन अगेन आप इससे एडजस्ट कर सकते हैं। तो मतलब आप यहां से स्मार्ट ऑब्जेक्ट में पहले राइट क्लिक करके आपको जाना पड़ेगा, फिर यहां पे इमेज पे जाना पड़ेगा, फिर यहां पे एडजस्टमेंट पे जाना पड़ेगा, फिर यहां पे कर्व में जाना पड़ेगा। ये आपकी मर्जी है, अगर आपको लगता है इतना लंबा प्रोसेस करके आप जाएंगे तो जाइए, अदरवाइज मैं कंट्रोल जेड करता हूं। जो मेरे को अच्छा लगता है वो मैं यहां से मैं काम करता हूं। तो देखिए आपको जिसमें कंफर्टेबल हो आप उसी में काम कीजिए।
नाउ अगर हम लोग इमेज में सिलेक्ट करते हैं, मैं यहाँ से कंफर्टेबल हूँ एडजस्टमेंट लेयर से, तो मैं एडजस्टमेंट लेयर पे गया एंड कर्व में किया। देखिए अगर मैं इसको समझाऊं आपको तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं एक बॉक्स बना हुआ है, उसके ऊपर एक खींचा सा सीधा सा लाइन खींच दिया गया है एंड इसके ऊपर यहाँ पे आरजीबी होता है, रेड ग्रीन ब्लू, इसको कहलाता है आरजीबी। मतलब तीनों चैनल जब मिक्स हो जाता है तब इसको बोलते हैं हम लोग आरजीबी। तो अगर आप इसमें जाएंगे, इसमें जाने के बाद अगर आप क्लिक करके देखेंगे तो देखिए रेड ग्रीन ब्लू आपके पास सेपरेट सेपरेट तीन चैनल मिल जाता है। इसके बाद अगर आप कोई भी पर्टिकुलर चैनल पे जाके काम करेंगे तो वो भी आप कर सकते हैं। यहाँ पे जाइए, रेड में जाइए, काम कीजिए, देखिए रेड आएगा, ग्रीन पे जाके, ब्लू पे जाके, तो ये सारी चीज बाद में आएंगे। अभी आरजीबी में चलते हैं। यहाँ पे जाके आप अगर इसको देखेंगे तो इसमें अगर आप देखेंगे तो देखिए इसमें होता क्या है बेसिकली, इसमें देखिए इस तरफ का ब्लैक होता है, इस तरफ का व्हाइट होता है, नीचे भी देखिए इस तरफ का ब्लैक होता है, इस तरफ का व्हाइट होता है। मतलब ये क्या है, ये चीज यही है कि बेसिकली ये ब्लैक टू व्हाइट मतलब डार्क से धीरे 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 ये हाईलाइट की तरफ जाता है एंड यहां से भी डार्क से धीरे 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 ये हाईलाइट की तरफ जाता है। ब्लैक मतलब आपका हो जाता है, अगर ब्लैक में जाएंगे ना तो ब्लैक हो जाता है आपका जीरो, मतलब ये जो जगह है ना ये जीरो जगह कहलाता है। और अगर धीरे धीरे आप ऊपर जाता जाएंगे ना तो ये कहलाता है 255, मतलब आप ये जो जगह है ये जीरो हो जाता है एंड ये जो जगह है ना ये 255 काउंट होता है और ये जो मिडिल वाला होता है वो 128 कहलाता है। बेसिकली सेम थिंग, ये जगह जीरो होता है मतलब ब्लैक, 255 इसको कहलाता है, मतलब ये हो जाता है आपके प्रॉपरली व्हाइट एंड इसी जगह पे हम लोग आएंगे तो इसको कहलाता है 128। तो ये होता है इसका एक बेस। नाउ अगर हम लोगों को पिक्चर का, अगर ये पिक्चर है, इमेज है, इसको अगर हम लोगों को करना है कि जो यहाँ पे अगर देख पाएंगे तो ये एरिया डार्क एरिया कहलाता है, ये एरिया मिड टोन, मतलब ये एरिया हो जाता है आपका डार्क टोन। ऑब्वियसली आपको समझ में आया होगा बिकॉज ये डार्क है। ये एरिया जो है ना सबसे ऊपर वाला, ये होता है हाईलाइट, और जो मिडिल वाला एरिया होता है जो ग्रे की बराबर रहता है, ये देखिए यहां से भी ये ग्रे है, नीचे से देखिएगा तो ये भी ग्रे है, तो ये वाला एरिया होता है मिड टोन, मतलब जीरो हो जाता है अगर आपका मतलब अगर ज़ीरो कैलकुलेट करते हैं ब्लैक को एंड वन कैलकुलेट करते हैं अगर व्हाइट को, तो पॉइंट फाइव कैलकुलेट करेंगे हम लोग ग्रे को। तो ये बेसिकली एक फंडा है, समझिए चीजों को। नाउ अगर हम लोग इसको चेंजेस करेंगे, मान लीजिए मेरे को इसको जो इसका डार्क पिक्सल्स है, मतलब अगर यहाँ पे देखेंगे तो देखिए ये सारे एरिया, ये सारे एरिया डार्क है। तो अगर उसी एरिया के अंदर कुछ काम करना है, मतलब मान लीजिए उसको डार्क करना है, तो एंड जो ब्राइट एरिया होता है, देखिए ये ब्राइट एरिया कहलाता है, ये ब्राइट एरिया कहलाता है, इसको मतलब और ब्राइट करना है मान लीजिए, तो हम लोग क्या करेंगे, तो इसमें आएंगे एंड यहाँ पे ये देखिए, मान लीजिए अगर ये डार्क है तो मैं इसमें क्लिक करूंगा तो एक पॉइंट ऐड हो जाएगा। देखिए जैसे क्लिक किया एक पॉइंट ऐड हो जाएगा। जितना आप नीचे खींचिएगा उतना ही ये डार्क होगा, जितना आप ऊपर खींचिएगा उतना ही ये वाइट होता जाएगा, मतलब हाईलाइट होता जाएगा। तो मान लीजिए मेरे को इस जगह पे डार्क करना है, तो मैं इसको खींच के देखिए मैं नीचे करता हूं, नीचे करता हूं, बस देखिए इतना तक मेरा सफिशियंट है। एंड इस एरिया को अगर मैं इस एरिया पे क्लिक किया एंड इसको बोलता हूं कि वाइट हो जाए, मतलब थोड़ा सा हाईलाइट दे दे मेरे को, तो देखिए जो हाईलाइट एरिया है, ब्राइट पिक्सल्स है, देखिए वो उतना ही ब्राइट होता जा गया। तो ये बेसिकली मैंने क्या किया, अगर आप बिफोर आफ्टर देखेंगे तो आप यहाँ पे आइएगा, यहाँ पे आके आप इसका बिफोर एंड आफ्टर इसको ऑफ एंड ऑन करके देख सकते हैं। पहले ऐसे था, अभी मैंने ऐसे किया, तो क्या किया, जो डार्कर पिक्सल था उसको मैंने और डार्क किया, आप यहाँ पे देखिए, और जो ब्राइटर पिक्सल था उसको मैंने और ब्राइट कर दिया। अगर रीसेट करना है आप सीधा यहाँ पे आके इसको रीसेट कर सकते हैं इस बटन में क्लिक करके। अगर हम लोगों को जो डार्कर पिक्सल है उसको करना है लाइट और जो ब्राइटर पिक्सल है मतलब ब्राइट एरिया उसको करना है डार्क। नाउ अगर हम लोग इसमें क्लिक करेंगे इस जगह पे, मतलब डार्क, नीचे का पोर्शन डार्क होता है, तो अगर मैं इसमें क्लिक किया एंड हम लोग क्या करेंगे, डार्क को करेंगे थोड़ा सा लाइट, तो ऊपर की तरफ होता है हम लोगों का ब्राइट एरिया। तो देखिए मैं इसमें क्लिक करके अगर मैं ब्राइट करूंगा तो देखिए धीरे धीरे ये ब्राइट होता रहा है, बस इतना ही काफी है मेरे लिए। अब अगर हम लोग इस जगह पे क्लिक किया एंड इसमें क्लिक करके मान लीजिए इस जगह पे क्लिक किया एंड इसको कर दूंगा नीचे, देखिए तो जो एरिया ब्राइट था देखिए उस एरिया धीरे धीरे डार्क होता गया। देखिए एंड इसको आप अपने हिसाब से एडजस्ट कीजिए, आपको कितना एडजस्ट करना है। यहाँ पे देखिए मैं इसको नीचे आऊँ, जितना नीचे आऊँगा देखिए ग्रे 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 करके धीरे धीरे डार्क हो रहा है। देखिए तो ऑब्वियसली आप एक लिमिट तक ही आएंगे। देखिए अगर ऐसे करके आप देखेंगे तो बेसिकली ये कलर करेक्शन तो हुआ है बट प्रॉपर वे पे नहीं हुआ है। अगर अगर जूम करके आपको दिखाऊं, देखिए ये सारे जो टेक्सचर है ये मिसिंग है एंड ये बर्नआउट हो गया है। अगर आपका कलर करेक्शन में ऐसे कुछ आ रहा है मतलब वो कलर करेक्शन आपका गलत है, तो आपको एक लेवल तक ही रखना पड़ेगा, आप ज्यादा इंक्रीज या डिक्रीज आप यहाँ पे नहीं कर सकते हैं। देखिए मैं इतना तक किया एंड अगर मैं बिफोर एंड आफ्टर दिखाऊं, देखिए ये एक बहुत ही डिफरेंशिएट चेंज है। आप देख पाएंगे पहले कितना ब्राइट था ये एरिया एंड अब अगर आप देखेंगे कि कितना सोबर ये अभी लग रहा है। ये एरिया पहले कितना डार्क था आप देख पाएंगे एक एक चीज को अगर अच्छे से गौर करके देखेंगे। एंड देखिए यही होता है बेसिकली फंडा। अगर आपको ये चीजें समझ में आ गया तो आप बहुत अच्छे से कर सकते हैं। आपको ये सारे चीज कम ज्यादा कम ज्यादा करके देखने का कोई जरूरी नहीं है, आपको फंडा समझना है। मैं इसको कर दिया रीसेट। अब रीसेट करने के बाद हम लोग क्या करते हैं, बेसिकली अगर सिंपली मैं मिड टोन पे क्लिक करता हूं, देखिए मैंने यहाँ पे कुछ भी नहीं किया, जस्ट मिड टोन पे क्लिक किया और अगर आपको लग रहा है जो मिड टोन है, मिड टोन को आपको ऊपर की तरफ मतलब और थोड़ा ब्राइट करना है मिड टोन को, तो आप इसको बेझिझक ऊपर लेके जा सकते हैं। देखिए तो जितना मिड एरिया होगा ना उसके ऊपर ये फोकस करेगा। सेम थिंग अगर इस एरिया को मैं नीचे लेके आऊंगा, देखिए मिड एरिया जितना है धीरे धीरे उतना ही ये डार्क होता रहेगा। बस फंडा यही है, आपको समझना यही है। अब मैं अगेन इसको रीसेट करता हूं। अब यहां पे आप देख पा रहे हैं दो चीज है, एक होता है इनपुट, एक होता है आपका आउटपुट। अब ये इनपुट एंड आउटपुट क्या होता है, देखिए अगर ये जो आप लाइन देख रहे हैं, ये जो लाइन, इसको बोलते हैं इनपुट लाइन एंड इसको बोलते हैं आउटपुट। मतलब अगर मैं इस जगह पे क्लिक करूंगा तो मैंने उसी टाइम पे बोला ये 128 कहलाता है। तो जैसे मैंने क्लिक किया तो देखिए यहाँ पे 129 है, तो लेट्स सेट इट बी 128। तो देखिए मेरा इनपुट जो है वो कितना है 128। अब मैं क्या बोल रहा हूं, ये 128 पिक्सल सिलेक्ट किया है। नाउ हम लोग बोल रहा हूं कि आउटपुट जो है इसको हम लोग चेंज करेंगे। कितना करेंगे, सपोज जो आउटपुट है वो मेरा जाएगा फॉर एग्जाम्पल 60। अब देखिए अब 60 मतलब क्या हो रहा है, डार्क की तरफ जा रहा है। देखिए आउटपुट जो दे रहा है ये 128 पुट, 128 इनपुट था एंड वहां से 160 नॉर्मल, सॉरी नॉर्मल 60 में मैंने लेके आया, तो देखिए ये डार्क दिया। नाउ अगर हम लोग 160 कर देंगे तो ये उससे ज्यादा ब्राइट होगा, मतलब ये देखिए हाईलाइट की तरफ जा रहा है। जस्ट इसको समझिए कि इनपुट मैंने यहाँ से लिया था, देखिए ये इनपुट होता था मेरा बिकॉज मैंने मिडिल से लिया था, एंड इसको अभी नीचे करूंगा, सपोज मैं इसको करूंगा लेट it be, इसको करते हैं 80, तो देखिए ये डार्क हो रहा है। एंड अगर मैं इसको कर दूंगा 180 तो ये बहुत ज्यादा ब्राइट होता रहेगा, ठीक है। अगर यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आप क्लिक कीजिए इस ऑप्शन पे, नाउ ऐसे क्लिक करने से आपको पता चलेगा कि पहले आपका, मैं क्लिक करके क्लिक कीजिए एंड होल्ड करके छोड़ दीजिए, क्लिक करके छोड़ दीजिए, तो बिफोर एंड आफ्टर यहाँ पे ऐसे करके दिख जाएगा। आपका पहले कर्व क्या था आपको यहाँ पे दिखेगा, देखिए आपका पहले कर्व ऐसे था, उसके बाद आप इसको चेंज किया इस जगह पे। तो बेसिकली ये इनपुट एंड आउटपुट होता है। अगर आपको रीसेट करना है तो आप इसको रीसेट कीजिए। मान लीजिए मैं यहां से लेता हूं, देखिए चलिए इनपुट का मैं लेता हूं 60 इनपुट यहां से, एंड जो आउटपुट है उसको मैं कर देता हूं फॉर एग्जाम्पल 120 डबल। तो देखिए तो इसका कर्व कैसे बना इस टाइप का, मतलब 60 यहां से लिया था इनपुट एंड आउटपुट हो गया 120। अगर मैं आउटपुट कर देता हूं 30 तो देखिए ये ऑब्वियसली डार्क रिजल्ट में आएगा। नाउ यहां से मैंने ऐसे किया एंड इस जगह पे सपोज uh, मैंने इस जगह पे किया, ठीक है, मिडिल, मान लो ये मिडिल है, तो सपोज uh, मैंने ये मिडिल पे किया एंड ये मिडिल पे मैंने इस जगह पे सिलेक्ट किया, सी, तो इसका इनपुट 135 है, मैं यहां से चल के 135 एंड आउटपुट कितना दे रहा है, ये 99 आउटपुट दे रहा है, तो मैं यहां से कर दे रहा हूं 120। तो देखिए ये कैसे आउटपुट दिया, ये इस टाइप का आउटपुट दिया 120 में। अगर मैं 140 करूंगा देखिए और थोड़ा सा इस टाइप का आउटपुट देगा। अगर ऑफ एंड ऑन करेंगे आपको समझ में आएगा। देखिए अब अगर हम लोगों को हाईलाइट में करना है कुछ, तो मैं हाईलाइट में सिलेक्ट किया एंड इसका 222, ऑब्वियसली मैं उसी टाइम पे बोला था 255, देखिए उतने बराबर यहाँ पे है 222। एंड अगर आउटपुट को मैं यहाँ पे कर दिया सपोज 255 एंड सी, मैं उसी टाइम पे बोला था, देखिए जैसे 255 किया तो ये पूरे के पूरे एरिया, पूरे के पूरे एरिया व्हाइट हो गया। देखिए सो आप इजीली समझ में आया होगा आप कि फर्क क्या होता है, किस लिए मैं 0 255 ये बोलने का कोशिश किया। नाउ सिलेक्ट कीजिए इसको एंड सपोज अगर मैं इसको 80 में कर दिया तो देखिए पूरा ही चेंज कर दिया, बिकॉज ये जितना कलर था सबको डाउन कर दिया, बिकॉज कहाँ 222 था वहां से इसको 80, ओनली 80 में इसने लेके आया। सो यहाँ पे आइए एंड इसको नॉर्मल रेंज पे लेके आइए 222, 200, देखिए मैंने इसको 200 ऑलमोस्ट लेके आया। तो इस रेंज के अंदर आप इसको देख सकते हैं। सो फॉर एन एग्जाम्पल मैंने आपको बताने की कोशिश किया कि ये ऐसे कैसे काम करेगा। तो ये था इनपुट एंड आउटपुट, आपके हिसाब से आप इसको कीजिए कि कैसे ये काम करेगा। मैं इसको अगेन कर देता हूं यहां से रीसेट। अब यहाँ पे अगर आएंगे तो यहाँ पे कुछ तीन आपके पास ऑप्शन मिल जाता है। ये होता है डार्क टोन, ये होता है आपका मिड टोन एंड ये होता है आपका हाईलाइट टोन। तो अगर इस फोटो में आपको लग रहा है थोड़ा सा डार्क और यहाँ पे ऐड करना है तो हम लोग डार्क टोन को सिलेक्ट करेंगे, क्लिक किया एंड इस इमेज में से सबसे ज़्यादा डार्केस्ट एरिया कौन सा है ये आपको चूज करना पड़ेगा। तो फॉर एन एग्जाम्पल मैं यहाँ से चूज किया कि सबसे ज़्यादा डार्केस्ट एरिया मेरा ये है। फॉर एग्जाम्पल आप यहाँ पे जाके जस्ट क्लिक कीजिए इस जगह पे, डार्केस्ट एरिया पे। तो जैसे ही क्लिक करेंगे देखिए ये ऑटोमेटिक कर्व को चेंज करके आपके पास ये आउटपुट दे देगा। अगर मैं यहाँ पे ऑफ एंड ऑन करूंगा आपको समझ में आया। देखिए ये डार्क को ना ऑटोमेटिकली एडजस्ट कर दिया। अगर आपको हाईलाइट को एडजस्ट करना है तो ये तो पूरा डार्क कर दिया, तो अब अगर आपको हाईलाइट को एडजस्ट करना है तो आप कैसे करेंगे? तो मैं इसको अगेन रीसेट करता हूं एंड यहाँ पे मैं हाईलाइट लेता हूं एंड सबसे ज़्यादा हाईलाइटेड एरिया देखिए सबसे ज़्यादा हाईलाइटेड एरिया ये होगा। तो बट इसमें क्या है ना, ये वर्स्ट आउट हो गया, मतलब ये प्रॉपर वाइट है, तो उससे अच्छा जहां से आपको थोड़ा सा टेक्सचर मिल रहा है सो टेक that area. तो मेरे को इस जगह से टेक्सचर मिलेगा, सो मैं इस जगह से मैं इसको लेता हूँ। देखिए मैंने जैसे ही लिया क्या हुआ ना, ये थोड़ा सा और पॉप आउट किया इसको। देखिए ऑफ ऑन, देखिए ऑफ ऑन, अगर आप ध्यान से देखेंगे ऑफ एंड ऑन, ये और भी थोड़ा सा इसको हाईलाइट किया। देखिए अब मैं ये करने के बाद मेरे को चाहिए थोड़ा सा मोर डार्कर, तो मोर डार्कर के लिए मैं क्या करूंगा, यहाँ पे डार्क टोन लूंगा एंड जो सबसे ज़्यादा डार्केस्ट एरिया मान लीजिए मैं अब इससे ले लेता हूँ एंड क्लिक करूंगा। देखिए तो ये डार्क एंड हाईलाइट को ऑटोमेटिक वे पे एडजस्ट करने का कोशिश करेगा ये dark, mid tone and highlight tone. Mid tone का मतलब ये होता है अगर आपको पास मिड एरिया दिख रहा है तो आप मिड एरिया से आपको इसको ले सकते हैं। आप इसको सिलेक्ट कीजिए मिड एरिया को। अगर आपको लग रहा है कि ये मिड एरिया हो सकता है तो आप जाइए यहाँ से एंड यहाँ पे क्लिक कीजिए। देखिए तो ये पूरे को चेंज करके आपके पास लेके आएगा। ठीक है, तो देखिए आप इसको यूज करके डार्क, मिड एंड हाईलाइट को यूज करके भी आप यहाँ से इसको यूज कर सकते हैं। मैं इसको यहाँ से कर देता हूँ रीसेट, तो ये हुआ गया। आफ्टर that अगर आपको कोई चैनल पे काम करना है वो भी कर सकते हैं। उससे पहले एक इमेज आपको दिखाता हूँ। इस इमेज को आप देखिए, अगर आप इस इमेज को देखेंगे तो आपको यहाँ पे समझ में आएगा कि रेड का अपोजिट सियान होता है, ब्लू का अपोजिट येलो होता है एंड ग्रीन का अपोजिट मैजेंटा होता है। तो ये आप अगर देखेंगे तो आपको इजीली समझ में आएगा कि यहाँ पे चैनल कैसे काम करते हैं। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ, डबल क्लिक करता हूँ एंड देखिए अगर मैं रेड चैनल पे गया एंड इसको बोलता हूँ कि रेड चैनल इंक्रीज करेंगे, फॉर एग्जांपल रेड चैनल को हम लोगों को इंक्रीज करना है, तो रेड चैनल पे गया यहाँ पे एंड देखिए मैं मिड से इंक्रीज कर रहा हूँ, देखिए ये रेड इंक्रीज हो रहा है। और अगर रेड को मैं डिक्रीज करूंगा तो देखिए ऑपोजिट कलर इसमें जो है सियान कलर ये भर रहा है। सेम थिंग अगर मैं यहाँ पे डबल क्लिक करूंगा, अगर आप इसमें डबल क्लिक कर देंगे, देखिए डबल क्लिक कीजिएगा। अच्छा नाउ अगर मैं इसको अगेन रिसेट करता हूँ यहाँ पे, नाउ मैं चलता हूँ ग्रीन में, तो ग्रीन को अगर आप यहाँ से भी कर सकते हैं, यहाँ से भी कर सकते हैं, अप टू you. अगर इंक्रीज करेंगे, देखिए ये ग्रीन कलर क्या हो रहा है, ज़्यादा हो रहा है। और अगर इसको कम करूंगा तो देखिए ग्रीन का ऑपोजिट होता है मैजेंटा, तो ये मैजेंटा कलर में जाएगा। सेम थिंग मैं रिसेट करके ब्लू पे चलता हूँ, ब्लू को इंक्रीज करेंगे ऊपर की तरफ तो ये ऑब्वियसली इंक्रीज होगा, नीचे जाएगा तो देखिए ये येलो की तरफ आएगा। तो ऑब्वियसली आप इसके हिसाब से आप देख लेना, आपको सिंगल चैनल पे आपको अगर काम करना है तो आप सिंगल चैनल के हिसाब से ऐसे करके आप काम कर सकते हैं। तो नेक्स्ट हम लोग इसको रीसेट करेंगे एंड ये था कर्व का एक आइडिया। ना हम लोग एक न्यू इमेज पे चलते हैं। अब इस इमेज पे मैं इसके ऊपर एडजस्टमेंट लेयर एंड लेता हूं यहां से आपका कर्व। मैं अब क्या करूंगा, इस इमेज पे ऑल्ट प्रेस करके मैं हाईलाइट को पकड़ के क्लिक करके ड्रैग करूंगा। देखिए अब ड्रैग करते रहिए, देखिए अब मत कीजिए बिकॉज अब ना इसमें आपका पार्ट दिख रहा है, जो बॉडी का पार्ट है वो ना दिखना स्टार्ट हो गया है। तो जब तक ना दिखे तब तक आप इसको कंट्रोल कीजिए। देखिए इतना तक लग रहा है मेरे को ठीक है, देखिए इतना तक मैंने किया। अब सेम थिंग ऑल्ट प्रेस करके जो डार्क होता है, डार्क पिक्सल्स, मैं वहां पे जाके ऑल्ट प्रेस करके क्लिक करूंगा एंड राइट साइड में मूव करूंगा। देखिए अब तक कोई हाँ देखिए अब प्रॉब्लम आ रहा है। सो, मैं बोलता हूं कि इतना तक ये ऑलमोस्ट सही है, ठीक है, मैं इतना तक रख के छोड़ता हूं। अब देखिए इसके अंदर चेंजेस क्या आया। अगर मैं इसको ऑफ ऑन करूंगा, देखिए पहले ये कैसा एक फीका फीका लग रहा था, देखिए ऐसे, बट अभी देखिए मैंने जस्ट ब्लैक मतलब डार्क पिक्सल्स एंड हाईलाइट जो ब्राइट पिक्सल है उसको एडजस्ट किया एंड देखिए ये पहले ऐसे था बिफोर एंड अभी देखिए कितना अच्छा आ गया। नाउ इसके अंदर अगर आपको और कोई चेंजेस ऐड करना है आप इजीली इसका यूज कर सकते हैं। देखिए इसका इनपुट अभी 18 में है, आउटपुट अभी 0 में है, तो आप अपने हिसाब से इसको भी एडजस्ट कर सकते हैं। इवन आप रेड चैनल पे जाके अगर आपको लग रहा है इसका थोड़ा जो डार्क पिक्सल्स है इसमें रेड चैनल इंक्रीज करूंगा तो मैं सिलेक्ट किया इसको एंड हल्का सा इसका रेड इंक्रीज किया। देखिए आप कर सकते हैं इसको अप टू यू। अगर आपको लग रहा है कि ग्रीन चैनल पे जाके इसका जो हाईलाइट वाला ग्रीन है मैं इसको थोड़ा कम करूंगा, देखिए तो आप ऐसे कर सकते हैं। एंड अगर आपको लग रहा है कि ब्लू में जाके थोड़ा सा ब्लू को मैं इंक्रीज करूंगा, मैं हाईलाइट में, तो देखिए मैं इसमें थोड़ा सा ब्लू को इंक्रीज किया, लेट्स सी, देखिए आप नाउ आप इसको अपने हिसाब से यूज कीजिए, आरजीबी में जाइए, अपने हिसाब से इसको यूज कीजिए कि आपको इसमें कैसे चेंजेस लेके आना है। तो ये तो मैंने एग्जाम्पल दिखाया आपको कि आप इसका यूज कैसे कर सकते हैं। एक कर्व है, इज़ वेरी इंपॉर्टेंट ऑप्शन, आप इसको कैसे यूज करेंगे। और एक ऑप्शन यहाँ पे होता है, मैं इसको ऑफ करता हूँ, इसको सिलेक्ट करता हूँ, यहाँ पे एडजस्टमेंट लेयर में जाके फिर से मैं चलता हूँ कर्व के ऊपर। कर्व में ऊपर जाएंगे ना तो यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है ऑटो। अगर आप ऑटो में क्लिक करेंगे तो देखिए ये जो कर्व, ये Photoshop आपको ऑटोमेटिक बना के दे देगा। तो अगर आपको लग रहा है ऑटो में आपको जाना सही है, मतलब ऑटो में आपको सही आउटपुट दे रहा है, तो आप इजीली इसमें जा सकते हैं। इवन इसके बाद भी आप इससे एडजस्ट वगैरह कर सकते हैं। देखिए आप, मैं यहाँ पे जाऊंगा एंड अगर नीचे जाऊंगा ऐसे, देखिए आप इसमें एडजस्ट वगैरह इजीली कर सकते हैं। देखिए अगर आपको लग रहा है कि ये भी आपको एडजस्ट करना है थोड़ा बहुत, आप यहाँ से भी इसको एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ पे जाएंगे तो कुछ प्रीसेट मिल जाता है। अगर आपको ये यूज़ करना है, सपोज डार्कर वगैरह, देखिए आपके पास लाइटर मिल जाएगा, आपके पास मीडियम कॉन्ट्रास्ट मिल जाएगा, आपके पास नेगेटिव, इसके हिसाब से आपका जो कर्व है ना ये बेसिकली चेंज होगा। तो मेरे को यहाँ पे अभी के लिए कुछ नहीं चाहिए, मैं डिफॉल्ट रखूंगा। एंड डिफॉल्ट रखने के बाद अगर कुछ आपको यहाँ पे ऑटो वगैरह करना है तो आप कर लीजिए, नहीं करना है आप यहाँ पे मैनुअली कीजिए। अगर मैं यहाँ पे इसको कर देता हूँ लेट्स सपोज रीसेट, एंड यहाँ पे एक हैंड बटन मिलता है। बेसिकली ये आप कलर के लिए, कलर मतलब अगर आपको यहाँ पे मैं क्लिक करूंगा, क्लिक करने के बाद यहाँ पे आके अगर मैं इस जगह पे क्लिक करूं तो देखिए कर्व में, मतलब यहाँ पे ये चेंज हो रहा है, नोटिस कीजिए। मतलब अगर मैं इस जगह पे क्लिक कर दूं तो यहाँ पे देखिए एक पॉइंट ऐड हो गया है, एंड ये पॉइंट जैसे ऐड हो गया, इनपुट ले लिया इसका 143 एंड आउटपुट भी इसका 143। अगर आपको चाहिए कि नहीं मैं आउटपुट इसका थोड़ा सा डार्क करूंगा, मतलब 143 से मैं 100 करूंगा, तो देखिए ये 143 से 100 ने इसमें ले लिया। अगर आपको लग रहा है कि नहीं मैं इसमें 185 करूंगा तो देखिए और ब्राइट हो जाएगा। तो बेसिकली मैनुअल के जगह पे आप इससे, इससे इसमें जाके एंड इसके थ्रू भी पॉइंट, देखिए मैं इसमें क्लिक किया तो बेसिकली इस पॉइंट को लिया, क्लिक करके आप इसका भी चेंजेस वगैरह कर सकते हैं। देखिए ये टोटली अप टू यू है, आप इसको कैसे यूज करेंगे मैं सारे डिटेल बताया। कर्व के अंदर जो इन्फॉर्मेशन होता है ये कैसे काम करते हैं। अगर आपको लग रहा है कि हाँ कि आ, इसको यूज़ करना चाहिए, इसका यूज़ करके हम लोग Colour Correction कर सकते हैं बहुत अच्छी तरीके से, तो आपको इसको प्रैक्टिस कीजिए, सेपरेट चैनल पर प्रैक्टिस कीजिए, देखिए क्या आउटपुट आ रहा है। ऑब्वियसली आउटपुट आपका अच्छा आएगा। तो आई होप मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है, मैंने प्रॉपर दिखाया कि एक कर्व कैसे काम करते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।